हाय फ्रेंड्स बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे डार्क सीक्रेट चैनल में। फ्रेंड्स हम सबकी चाहत होती है हमारे बाल अच्छे, लंबे, घने हो, बाल सुंदर हो, बाल मज़बूत हो। कई लोगों के बाल बहुत सुंदर होते हैं तो कई लोगों के बाल बहुत छोटे होते हैं। उन्हें बाल झड़ने की परेशानी होती है और उम्र बढ़ने के साथ साथ ये परेशानी बढ़ती जाती है। इस वीडियो को आप पूरा देखें और ट्राई ज़रूर करें फ्रेंड्स। हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाली रेमेडी है ये। फ्रेंड्स, मेथी हम सबके घर में होती है। मेथी के इस्तेमाल से हेयर फॉल बिल्कुल रुक जाएगा, बालों में मजबूती आएगी, बालों में चमक आएगी, बाल आपके लंबे, घने और मज़बूत होंगे। और इस रेमेडी को फ्रेंड्स मेल और फीमेल दोनों भी ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि बाल झड़ने की समस्या लड़कों को भी होती है। इसीलिए मेथी का प्रयोग हमें अपने बालों पर ज़रूर करना चाहिए। तो आपको इसका प्रयोग कैसे करना है फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट कि अगर आप नए हो या फिर पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाजू के नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँगी, आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको दो चम्मच मेथी लेना है। और इसे कूटने की मदद से दरदरा कूट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, आप कूटने की मदद से भी कूट सकते हो या फिर मिक्सर ग्राइंडर में भी इसे पीस सकते हो। आपको बहुत ही बारीक नहीं पीसना है, आपको इसे दरदरा पीसना है। अब आपको एक कढ़ाई लेनी है और उसमें दो चम्मच मेथी दाना लेना है। अब आपको इसमें दूसरी चीज़ ऐड करनी है फ्रेंड्स, वो है कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल का तेल। क्योंकि नारियल का तेल जो होता है फ्रेंड्स, वो हमारी बालों को मजबूती देता है, बालों को पोषण देता है। तो आपको इसमें एक कटोरी भर के नारियल का तेल ऐड करना है। फ्रेंड्स, बालों को ऑयल मसाज करना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत सारे लोग अपने बालों को तेल नहीं लगाते हैं या फिर बहुत कम लगाते हैं, जिससे कम उम्र में ही उनके बाल झड़ने लगते हैं। एक उम्र के बाद बाल सफ़ेद होना आम बात है, लेकिन अभी कम उम्र में ही बाल सफ़ेद होने लगे हैं। मेथी दाना और नारियल के तेल के इस्तेमाल से बाल काले, लंबे और घने हो जाते हैं। अभी इस ऑयल को आपको अच्छे तरीके से गर्म करना है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आपको इसे बहुत ही लो फ्लेम पर गर्म करना है और पाँच मिनट तक अच्छे तरीके से उबालना है। पाँच मिनट बाद फ्रेंड्स आपको गैस बंद करना है और इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। तो फ्रेंड्स, अभी हमारा तेल अच्छे तरीके से ठंडा हो चुका है। अभी आपको एक क्लीन बाउल लेना है और एक छन्नी की मदद से इसे छान कर लेना है।
तो फ्रेंड्स, अभी आप देख सकते हैं कि मैंने इसे अच्छी तरीके से छान कर लिया है। अभी आपको इसमें ऐड करना है फ्रेंड्स दो विटामिन ई कैप्सूल। फ्रेंड्स, ये कैप्सूल आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। इवॉन 400 कैप्सूल हमारे बालों के लिए और स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो इस तरीके से आपको कैंची की मदद से इसे कट कर लेना है और इसके पूरे जेल को इस ऑयल में निकाल लेना है। ये देखिए इस तरीके से। और अभी आपको इसे अच्छी तरीके से मिला लेना है। ये देखिए इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, अभी हमारा ये ऑयल बनकर बिल्कुल तैयार है। तो अभी मैं आपको इसे लगाने की प्रोसेस बताती हूँ। तो इसे लगाने से पहले फ्रेंड्स आपको इसे हल्का गुनगुना यानी कि हल्का गर्म करना है और रात को सोने से पहले अपनी बालों के स्कैल्प यानी कि जड़ों में इस ऑयल से अच्छी तरीके से मसाज करनी है। ये देखिए इस तरीके से। और रात भर इसे ऐसे ही छोड़ना है। फ्रेंड्स, ऑयल मसाज हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इससे हमारे बालों की जड़ें मज़बूत हो जाती है और बालों का झड़ना रुक जाता है। ये आपके सफ़ेद बालों को काला करने में मदद करता है और बालों की लंबाई को तेज़ी से बढ़ाता है। इसका इस्तेमाल आप हफ़्ते में दो से तीन बार कर सकते हो। तो आप इस ऑयल को ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स और मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, कमेंट्स करना मत भूलिए। और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ऐसे सीक्रेट्स मैं आपके लिए हमेशा लाती रहती हूँ जो आपसे मिस ना हो। तो फ्रेंड्स, मैं आपसे मिलूँगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में एक नई सीक्रेट के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपना ख्याल रखिए।